तो चलिए हम लोग इस क्वेश्चन को देखते हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को समझते हैं हम लोग। इसमें दिए गए चित्र में ए बी पैरेलल है सी डी के, मीनिंग there by A B जो लाइन है वो सी डी लाइन के समांतर है। ठीक है, ये वाली लाइन इसके समांतर है। तब y माइनस एक्स का मान ज्ञात कीजिए। ये y है, आप देख रहे होंगे फिगर में, और ये x है, का मान ज्ञात करना है। अब देखिए इसमें क्या है, x की वैल्यू अगर हम निकाल लें और y की वैल्यू निकाल लें तब हम y माइनस एक्स कर देंगे और हमको आंसर आ जाएगा। अब इसके पहले मैं कुछ चीजें बता दूं। जैसे सपोज करो ये, ये दो पैरेलल लाइंस हैं, तो इसमें अगर कोई एक रेखा अगर कट करती है तो ये जो एंगल्स होते हैं ये इक्वल होते हैं। सेम उसी तरीके से अगर इस एंगल पे जाओगे तो ये इसके बराबर होगा। ठीक, बस यही चीज हमको यहां समझना है। तो इसमें देखो ये जो है दोनों पैरेलल लाइंस को ये वाली रेखा एम एन, ये वाली रेखा कट कर रही है, तो मीनिंग there by ये वाला जो एंगल है वही वाला एंगल ये होगा, ये कितना होगा, एक्स होगा। अब देखो ये पूरा जो एंगल होगा एक पैरेलल लाइन पे बना हुआ है तो ये 180 होगा, तो मतलब 120 प्लस एक्स बराबर 180 डिग्री। तो इसका मतलब क्या हुआ, x जो है कितना आया, 60 डिग्री आ गया, 60 अंश आया। सेम इसी तरीके से अगर इसको देखो ये 110 है तो ये भी तो 110 होगा, तो ये कितना हो जाएगा, ये फिर वही रूल, ये टोटल मिला के 180 है और 110 तो यही है, तो इसका मतलब y कितना हुआ, y 70 हुआ। सेम जैसे इसको किया हमने। अब देखो y is equal to आपका 70 आ गया, y is equal to 70, तो y माइनस एक्स निकालना है। Y कितना है आपका 70 और x कितना है 60। तो इस तरीके से आपका जो वैल्यू आई y माइनस एक्स की 10 डिग्री आया। ठीक, तो 10 डिग्री इसमें जो ऑप्शन सही है वो ऑप्शन कौन सा सही है, ए सही है। तो इस तरीके से समझ गए होंगे कि ये क्वेश्चंस, इस तरीके के क्वेश्चंस कितना इजी होते हैं। बस आपको क्या करना है, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से पता होना चाहिए। ये बहुत बेसिक फंडामेंटल्स हैं जो आपको आना चाहिए। तो इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को कर लिया। Thank you.